नमस्कार, कैपिटल टीवी का खास शो यूपी का दंगल देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। आज यूपी के दंगल में बात करेंगे Lakhimpur Kheri हिंसा को लेकर एसआईटी के बड़े एक्शन की। एसआईटी की टीम Lakhimpur Kheri की हिंसा मामले में आरोपियों को घटनास्थल पर लेकर पहुंची। एसआईटी ने घटना का रिक्रिएशन कराया। साथ ही आज दंगल में बात करेंगे चाचा भतीजे की जोड़ी की। दरअसल बातों ही बातों में अखिलेश यादव ने कह दिया कि वो चाचा शिवपाल का सम्मान करते हैं, साथ ही हो सकता है कि वो यूपी चुनाव 2022 में साथ नजर आए। तो इस दंगल को समझने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर, सबसे पहले मैं आपसे चर्चा करना चाहूंगी लखीमपुर हिंसा मामले को लेकर। इस मामले में जांच तेजी गति से आगे बढ़ रही है। एसआईटी की टीम आज घटनास्थल पर पहुंची। रिक्रिएशन जो कराया गया है, क्या उसका फायदा मिलेगा जांच में?
देखिए, ये एक नॉर्मल प्रक्रिया है कि जब आप बहुत ही सीरियसली किसी चीज़ को जांच करते हैं तो आप रिक्रिएट करते हैं कि वहाँ पे मौका वारदात पे क्या-क्या हुआ।
जी। हम्म, हम्म,
ये सारी चीज़ें अपनी जगह पे हैं। जांच सही तरीके से हो, जांच पे कोई आंच ना आए, ये पुलिस अधिकारियों को इंश्योर करना है। वो क्यों करना है? क्योंकि चीफ मिनिस्टर की तरफ से साफ-साफ ये कह दिया गया है कि इसमें एक भी अपराधी, एक भी आरोपी बचना नहीं चाहिए।
हम्म,
जिन लोगों ने किसानों को, उस भीड़ को जबरदस्ती कुचला, वो भी नहीं बचे, और जिन लोगों ने डंडे से पीट पीट के लोगों की हत्याएं की है वो भी नहीं बचे।
जी।
और ये करना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि योगी आदित्यनाथ के इस पूरे पाँच साल के कार्यकाल का सबसे अहम पहलू यही है कि योगी सरकार ने इस बात को इंश्योर किया कि लॉ एंड ऑर्डर में कोई भी लुंज पुंज तरीके से कभी किसी चीज़ को डील नहीं किया गया। जिन लोगों ने कानून तोड़ा, उसके घर को तोड़ा गया, उसके गुमान को तोड़ा गया, उसकी हेकड़े को तोड़ा गया। ये अब तक का सबसे प्लस पॉइंट है। हम लोग अलग-अलग जगहों पे गए अभी यूपी के अंदर, बनारस हम लोग साथ गए थे।
जी। जी, जी।
वहां लोग एक स्वर में ही बात कह रहे कि भाई सेफ फील करते हैं, लॉ एंड ऑर्डर जो है वो पहले से बहुत बेहतर हो गया है।
बिल्कुल।
तो कोई भी पार्टी सरकार में हो, उसका जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, क्या वो अपने हाथ से लूज करेगी? नहीं करेगी। और इसलिए ये जो तमाम राजनीति हो रही है, ये Lakhimpur Kheri का जो एपिसोड है वो विपक्षी इसे एक राजनीतिक मुद्दा ना बना सके, इसके लिए भारतीय जनता पार्टी बिल्कुल सही रास्ते पे वो चल रही है, ताकि आगे चल कर के इस पूरी जांच के ऊपर, सारी चीज़ों के ऊपर कहीं कोई उंगली ना उठा सके। लेकिन साथ ही साथ क्योंकि ये राजनीति लखीमपुर बहुत बड़ी घटना मीडिया ने इसे बना दिया।
जी।
लिंचिंग तो राजस्थान में भी किसानों की हुई, डंडे से दौड़ा दौड़ा करके मारा गया, लेकिन मीडिया उसे नदारत कर रही है।
बिल्कुल।
क्यों? वहाँ पे राजस्थान में चुनाव नहीं है, वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है, इसलिए आप जो है वो लिंचिंग का मतलब वही हिंदुस्तान में लिंचिंग वही होगा जहाँ भारतीय जनता पार्टी की सरकार हो, और जहाँ कहीं भी बीजेपी की सरकार नहीं है वहाँ पे मुसलमान को मार दो, दलित को मार दो, महिलाओं को मार दो, गैंग रेप कर दो, कोई फर्क नहीं पड़ता।
जी। कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
इतनी मोटी चमड़ी है दिल्ली में बैठे लुटियन पत्रकारों की।
जी।
तो खैर उनको मुबारकबाद, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ऐसे नहीं छोड़ने वाली।
जी।
खबर ये आ रही है कि एक दो दिन के अंदर ये जो राम मंदिर बनाने की जो पूरी प्रक्रिया चल रही है उसमें तेजी लाई जाएगी और उसमें कुछ अलग-अलग किस्म के प्रोग्राम भी किए जाएंगे।
जी, बिल्कुल।
और 20-22 दिन के बाद दीपावली है,
हम्म।
अयोध्या पहुंचेंगे प्रधानमंत्री जी और देव दीपावली टाइप से वहां पे बिल्कुल जो है वो अभूतपूर्व नजारा दिखेगा। ये लखीमपुर अपने आप, लेकिन इससे जो आप जो चुनाव के हिसाब से आप देखिए कि किस किस तरीके से, चाहे वो गृह मंत्री हों, चाहे वो राजनाथ सिंह हों, चाहे वो प्रधानमंत्री हों, फोकस हर पॉलिटिकल पार्टी का चुनाव होता है।
जी।
इसमें कोई ये नहीं कि वो कोई बहुत गलत काम कर रहे हैं, वो फोकस तो होना ही चाहिए, क्योंकि इसीलिए वो सारा कुछ करते हैं।
बिल्कुल।
चुनाव हारने के लिए कोई तो राजनीति करता नहीं, चुनाव जीतना ही उनका सबसे बड़ा धर्म है।
बिल्कुल नहीं।
तो इसलिए अलग-अलग और मुद्दों को भी जो है भारतीय जनता पार्टी उठाने की कोशिश करेगी।
जी बिल्कुल सर, आपने अमित शाह की बात की तो चाचा भतीजे की जोड़ी पे तो मैं आऊंगी दूसरी बड़ी खबर पे, लेकिन जरा एक खबर पे चर्चा कर लेते हैं। आज गोवा से अमित शाह ने हुंकार भरी और साफ सीधे लफ्जों में कह दिया सर्जिकल स्ट्राइक को लेकर, इसको क्या चुनाव से जोड़ा जा सकता है?
बिल्कुल जोड़ा जा सकता है। कोई भी राजनेता कोई भी बड़ा बयान देता है उसका पॉलिटिकल अर्थ होता है।
जी। जी।
ये बात गोवा से उन्होंने कही, उनको मालूम है भाई आप राहुल गांधी टिम्बकटू में बैठे हुए होंगे, कोई बड़ा कंट्रोवर्शियल बयान देंगे वो तो पूरे देश में चलेगा ही, मीडिया में चलेगा ही।
बिल्कुल।
तो ये लोग इतने बड़े लीडर हैं कि ये लोग कहीं से भी कुछ भी बोलेंगे वो नेशनल न्यूज़ बन जाता है। अब उन्होंने कौन सा राग अलाप दिया, उन्होंने कह दिया कि भाई पाकिस्तान जो है वो सुधर के रहे, अगर फिर से वो टेररिस्ट भेजने की कोशिश करेगा तो हम फिर से सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे। गृह मंत्री हैं भाई,
जी।
उनकी बातों में वजन है,
बिल्कुल।
उनके हर बयान का मतलब सरकार का बयान है।
जी।
और गृह मंत्री ये कह रहे हैं पाकिस्तान के ऊपर जो है फिर से हम सर्जिकल स्ट्राइक करेंगे। आधे पॉलिटिकल पार्टी जो जो चुनाव में अभी बिजी हैं, चाहे कांग्रेस पार्टी, समाजवादी पार्टी, मायावती, आम आदमी पार्टी, इनके प्राण सूख गए होंगे कि भाई कहीं ऐसा तो नहीं कि अभी जिस तरीके से वहां पे सिखों और हिंदुओं के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं ये पाकिस्तानी आतंकी कश्मीर में, कहीं इसके आधार पे कि चूंकि पाकिस्तान से आतंकी आ रहे हैं, बड़ी-बड़ी मीटिंग्स भी हो रही हैं, सरकार ने ऐलान कर दिया है कि बिल्कुल ऑपरेशन यमराज की तरह जो है वहां पे आतंकियों को खत्म किया जाएगा, फिर से कहीं बॉर्डर क्रॉस करके सर्जिकल स्ट्राइक कर दे, एयर स्ट्राइक कर दे मोदी सरकार, तब तो खेल इनका खराब हो जाएगा, फिर तो ये कहीं के नहीं रहेंगे।
बिल्कुल।
तो ये बार-बार इस चीज़ को समझना जरूरी है कि भारतीय जनता पार्टी के तर्कश में कई सारे तीर हैं और ये जो तीर एक-एक आदमी कहीं-कहीं से मारेगा और चुनाव में इसका असर होगा। क्योंकि आप देखिए जैसे सर्जिकल स्ट्राइक का नाम आता है हिंदुस्तान में, कौन ऐसा आदमी नहीं होगा हिंदुस्तान में जो इस बात से खुश होगा कि पाकिस्तान को घुस के मारा जाए।
जी। महाराज
अब जो नहीं खुश होगा तो आप समझ लीजिए कि वो देशभक्त तो नहीं हो सकता। तो ये एक अलग किस्म की राजनीति अभी चल रही है कि चूंकि अभी लखीमपुर को लेकर के भारतीय जनता पार्टी थोड़ी बैकफुट पे आई, लेकिन कैसे इस चीज़ को काउंटर बैलेंस करना है उसी की कवायद चल रही है।
पहले तो बिना बताए कर दिया था, अब खुले में ऐलान की बात कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं लोगों के अंदर डर हो गया है। खैर, अब जरा शिवपाल यादव और अखिलेश यादव पे आ जाते हैं। अखिलेश यादव ने बातों ही बातों में कह दिया है कि 2022 में शिवपाल के साथ वो जा सकते हैं, वो अपने चाचा का सम्मान करते हैं। अचानक अखिलेश यादव के सुर क्यों बदले बदले नजर आ रहे हैं?
देखिए, अखिलेश यादव ये अच्छी तरह से जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के माइट से, उसकी ताकत से वो अकेले नहीं लड़ सकते।
बिल्कुल।
दूसरी बात, समाजवादी पार्टी भी एक बहुत ही स्ट्रांग पार्टी है। ऐसा नहीं है कि वो आम आदमी पार्टी की तरह कोई ट्वेल्थ प्लेयर है, बहुत ही सशक्त पार्टी है, ग्राउंड में उनके लोग भी हैं।
नहीं।
लेकिन अभी वो उनका विजय रथ यात्रा शुरू हुआ, अब मालूम चले कि वो रथ यात्रा कर रहे हैं जो कल तक मुलायम सिंह यादव के साथ थे, उनकी यात्रा का विरोध करने में लग गए, क्योंकि बहुत सारे लोग चाचा शिवपाल के पास भी हैं।
दूसरी दिक्कत यह है कि कोई बड़ा अलायंस नहीं हुआ है। समाजवादी पार्टी बार बार इस चीज़ का ऐलान कर रही है कि हम बड़ी पार्टियों मतलब कांग्रेस या मायावती के साथ गठबंधन नहीं करेंगे, हम छोटी पार्टियों के साथ गठबंधन करेंगे। तो बहुत सारी छोटी पार्टियां हैं जो किसी किसी चार डिस्ट्रिक्ट पांच डिस्ट्रिक्ट उसमें उनका अच्छा खासा होल्ड है। तो ये एक स्ट्रेटजी समाजवादी पार्टी की है कि छोटे छोटे पार्टियों के साथ हम अलायंस करके आगे बढ़ेंगे। उसमें छोटी पार्टी तो इनकी भी है। दूसरा कि एक जिसको कह सकते हैं कि इनकी अपनी पार्टी, अपना काडर, अपना सब कुछ, वो एक टीम की तरह नजर आए, तब तो ये बीजेपी को चैलेंज दे सकेंगे। और ये जो रियलाइजेशन है कि चूंकि अभी देखिए बार बार लगातार क्या दुविधा हो जाती है, बार बार लगातार शिवपाल ये कह रहे हैं कि हम अपने भतीजे के फोन का इंतजार कर रहे हैं, वो जब हमको बुलाएगा मैं चला जाऊंगा। भतीजा है कि मान नहीं रहा, फोन कर नहीं रहा। तो ये राजनीति दूसरे लेवल की है कि सम, कोई भी शख्स ये कहे जाए समझाए, पुराने लोग समाजवादी पार्टी के, मुलायम सिंह के लोग ये कहें कि भाई अलग अलग लड़ने से पार्टी जो है बिखर सकती है, भारतीय जनता पार्टी जीत जाएगी, तो ये ज़रूर कह सकते हैं कि देखो हम तो तैयार हैं, ये भतीजा ही मुझे फ़ोन नहीं कर रहा। तो ये अब तक रसाकसी चल रही है। लेकिन जो लोग समाजवादी पार्टी को अंदर से जानते हैं वो बताते हैं कि जो रिप्रोचमेंट है, माने मिलान, वो बड़ा डिफिकल्ट है। रिश्ते इतने ख़राब हो गए, इतना ज़्यादा उसमें आ, अंतर आ गया कि वो वापस उस तरह से तो नहीं बन सकता। लेकिन फिर भी ठीक है कि अगर समाजवादी पार्टी अखिलेश यादव को ये लगता है कि भाई चाचा के साथ मिलने से ज़रूर शक्ति बढ़ेगी और समाजवादी पार्टी के काडर्स का जो है वो उससे अचानक आप अगर ये दोनों मिल जाते हैं, यकीन मानिए कि समाजवादी पार्टी का जो ज़मीनी कार्यकर्ता है उसको एक नई ऊर्जा मिलेगी, उसका ताकत बढ़ेगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। चुनाव से पहले हर पार्टी अपने हिसाब से अपने संगठन को मजबूत करना चाहती है। अखिलेश यादव कर रहे हैं, उनको मुबारकबाद।
लेकिन बीजेपी का इतना खौफ है कि महागठबंधन की तैयारी चल रही है सर।
राइट, धन्यवाद।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत कर। तो चुनाव नजदीक है, सवाल कई हैं, हर पार्टी अपनी अपनी छवि चमकाने की कोशिश कर रही है, पर देखना होगा किसमें कितना है दम, कौन होगा इस दंगल का राजा, कौन होगा इस दंगल में फेल। यूपी चुनाव पर कैपिटल टीवी की नजर बनी हुई है, देखते रहिए कैपिटल टीवी और उत्तर प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी का ही चैनल capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।
दो साल पहले शुरू हुई एक मुहिम, मीडिया में एक नया आंदोलन, शपथ झूठ को बेनकाब करने की, संकल्प सच को आप तक पहुंचाने का, और इस क्रांति को मिला आपका साथ। हर दिन हमसे जुड़े लोग 10 लाख 70 करोड़ से ज्यादा दर्शक हमें देख चुके हैं। अब है आपकी बारी। उत्तर प्रदेश में नए आंदोलन की तैयारी। आपका कैपिटल टीवी अब और स्पेशल और फ्रेश। Capital TV Uttar Pradesh.